साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। और हमारी आज की साखी का शीर्षक है सेवा कर नर मन लगा। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, सेवा छोटी बड़ी नहीं होती है। जिस सेवा कार्य में अभिमान नहीं, कोई स्वार्थ नहीं, वो छोटी सी सेवा भी महान सेवा बन जाती है। भरत जी ने भगवान श्री राम जी की चरण पादुका की सेवा की और लक्ष्मण जी ने श्री राम जी की चरण रज की सेवा को ही अपना जीवन धन्य माना था। प्राय हम सभी के घरों में साफ सफाई, मंदिर की भी काम घरेलू सहायिका करती है। साफ सफाई का कार्य बहुत ही निम्न श्रेणी का माना जाता है, इसीलिए आजकल के पढ़े लिखे लोग इसे करने से कतराते हैं। लेकिन शास्त्रों में तो सेवा धर्म को ही सबसे कठिन माना गया है। श्री वृंदावन खाक चौक स्थान में पूज्य श्री देवदास पहाड़ी बाबा सरकार विराजते थे। वहां विचरण करते करते कई बार खाक चौक में मंदसौर जिले के एक महंत आते थे। उनका नाम था भले बाबा, क्योंकि वे बात बात में भले शब्द का बहुत अधिक प्रयोग किया करते थे, अतः लोग उन्हें भले बाबा कहते थे। मंदसौर जिले में एक स्थान के महंत थे और हर साल वे एक यज्ञ किया करते थे। खाक चौक में धुना घर में अपना आसन लगाते थे। वहां प्रातः का भजन साधन समाप्त करके सेवा में लग जाते थे। संतों की सेवा और झाड़ू लगाने की सेवा भले बाबा करने लग जाते थे। कभी नीचे, कभी ऊपर, कभी बाहर झाड़ू लगाते रहते थे। कई घंटे झाड़ू लगाते थे। आश्रम में झाड़ू सेवा के लिए एक सेवक थे और एक ब्रजवासन बाई जी थी जिनका नाम सुमित्रा देवी था। एक दिन श्री पहाड़ी बाबा जी ने भले बाबा को अपने पास बुलाया और बहुत जोर से डांट लगाते हुए कहा, ए भले, तुमको एक जगह बैठकर क्या चैन नहीं पड़ता? मैं सफाई करने वालों को काम के पैसे देता हूँ। दो दो सेवक हैं झाड़ू सेवा करने के लिए, तुम क्यों झाड़ू के लिए डोलते हो? जाओ बैठो अपने आसन पर और भजन करो, खबरदार अब झाड़ू लगाई तो। अब भले बाबा गए भीतर और अपना आसन कमंडल आदि लेकर महाराज जी के पास आकर साष्टांग दंडवत किया और बोले, महाराज जी, इस बालक के अपराध क्षमा करना, अब मैं यहाँ से जा रहा हूँ, लगता है दोबारा लौटकर नहीं आ पाऊंगा। श्री पहाड़ी बाबा बोले, क्यों जा रहे हो भोले? तुम तो पूरे सावन भादो ठहरते थे ना, फिर इस बार क्यों जाना चाहते हो? भले बाबा बोले, जब जवानी थी तब इसी खाक चौक में रसोई बनाते थे, बर्तन मांजते थे। अब तो बुढ़ापा है, अब और कोई सेवा हमसे बनती नहीं है, केवल थोड़ा बहुत झाड़ू लगाने की सेवा हो सकती है, वही कर लेता हूँ। बिना सेवा के प्रसाद कैसे पाऊंगा और बिना प्रसाद पिए पाए शरीर कैसे चलेगा? आपने तो सेवा के लिए मना ही कर दिया, इसीलिए अब मैं यहाँ नहीं आऊँगा। ऐसा कहते कहते रोने लग गया वो साधु।
श्री पहाड़ी बाबा बोले, ऐसे कैसे चला जाएगा? बक बक करता है, जाएगा जाएगा कहता है, अब मैं मना नहीं करूंगा। खूब झाड़ू लगा। शिष्य को बुलाया और कहने लगे, ये भले बाबा का आसन कमंडल उठाओ और अंदर रख दो, ये कहीं नहीं जाएगा। जैसे ही श्री पहाड़ी बाबा जी ने सेवा की आज्ञा दी, वैसे ही भले बाबा प्रसन्न हो गए। साध संगत जी, जिस समय की ये घटना है उस समय भले बाबा की आयु केवल दस वर्ष की थी। श्री पहाड़ी बाबा कहते थे कि यही है सच्चे साधु जो किसी भी अवस्था में सेवा का त्याग नहीं करते। संत सेवा, गो सेवा, स्थान सेवा जैसी बन सके करते रहते हैं। सच्चे साधु सेवा करने के लिए सदा तत्पर रहते हैं और कुछ ऐसे असाधु होते हैं कि उन्हें सेवा बता दो तो भाग जाते हैं। और साध संगत जी, ये सेवा पांच प्रकार की होती है। पहले प्रकार की सेवा वह है जब तुम्हें पता भी नहीं चलता कि तुम सेवा कर रहे हो। तुम उसे सेवा की तरह नहीं देखते क्योंकि वह तुम्हारा स्वभाव है, तुम उसको करे बिना रह नहीं पाते। दूसरे प्रकार की सेवा तुम इसीलिए करते हो क्योंकि वह उस परिस्थिति की ज़रूरत है। तीसरे प्रकार की सेवा तुम इसीलिए करते हो क्योंकि यह तुम्हें आनंद देती है। चौथे प्रकार की सेवा इसीलिए की जाती है क्योंकि तुम पुण्य कमाना चाहते हो, तुम भविष्य में किसी लाभ की अपेक्षा से सेवा करते हो। और पांचवें प्रकार की सेवा तुम केवल दिखावे के लिए करते हो, अपनी छवि को अच्छा करना चाहते हो या समाज या राजनीति में अपनी पहचान बनाना चाहते हो। इस प्रकार की सेवा से केवल थकान होती है, जबकि प्रथम प्रकार की सेवा से बिल्कुल थकान नहीं होती। भले ही तुमने जिस भी स्तर से सेवा प्रारंभ की है, पर अपनी सेवा की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए तुम्हें उच्चतर स्तरों की ओर जरूर बढ़ना चाहिए। साध संगत जी, महाभारत के समय की बात है। महाभारत का युद्ध चल रहा था और महाराज युधिष्ठिर ईश्वर उपासना का समय है ये कहकर किसी अज्ञात स्थान की ओर चले जाते हैं। यह आश्चर्य और उत्कंठा जब सीमा लांघ गई तो एक दिन चारों पांडव पुत्रों ने युधिष्ठिर का चुपचाप पीछा किया कि आखिर ये ईश्वर उपासना करने के लिए कहाँ जाते हैं और करते क्या हैं। आगे धर्मराज युधिष्ठिर हाथों में कुछ वस्तुएं लेकर द्रुत गति से बढ़े जा रहे हैं। पीछे चारों भाई अपने को छुपाते हुए युद्ध स्थल में पहुंचकर युधिष्ठिर ढूंढ ढूंढ कर घायलों की सेवा शुश्रूषा, उन्हें अन्न पानी मरहम इत्यादि की व्यवस्था कर रहे हैं। उनके मन की व्यथा पूछ रहे हैं, जिनमें दोनों पक्षों के सैनिक शामिल थे। जब रात्रि का तीसरा पहर आया तो वो वापस हुए, देखा कि चारों भाई उनके सामने खड़े हैं। भीम ने कहा, ज्येष्ठ, आप दुश्मनों के सेवकों की भी सेवा कर रहे हैं, क्या ये पाप नहीं है? युधिष्ठिर ने कहा, नहीं भीम, मनुष्य आखिर आत्मा ही है और आत्मा का आत्मा से कैसा बैर। तो अर्जुन ने पूछा, लेकिन आप इस प्रकार छुपकर क्यों आते हैं? युधिष्ठिर ने कहा, वो इसीलिए कि कौरव सैनिक हमसे द्वेष रखते हैं। यदि वह मुझे पहचान जाते तो अपने मन की बात, अपने घर की चिंता, अपने परिजनों का मोह संभवतः वो मुझसे व्यक्त ना कर पाते और मैं इस सेवा से वंचित रह जाता।
और इसके बाद नकुल ने युधिष्ठिर से कहा, लेकिन तात, ईश्वर उपासना का बहाना बनाकर यहाँ आना ये झूठ नहीं है। ईश्वर उपासना केवल भजन पूजन से ही नहीं होती, कर्म से भी होती है। ये बात युधिष्ठिर ने कही। ईश्वर ने हमें दीन दुखियों, लाचार और असहायों की सेवा के लिए ही तो भेजा है और वही करके मैं ईश्वर की उपासना कर रहा हूँ। अब चारों पांडव भाई युधिष्ठिर के चरणों पर गिरकर बोले, तात, अब हम समझ गए कि हमारी जीत का कारण सैन्य शक्ति नहीं, वरन आपकी धर्मपरायणता ही है, जो अपने और पराये में भेद नहीं करती। सच ही कहा गया है भगवान कृष्ण जी ने कि नर सेवा ही नारायण सेवा है। साध संगत जी, किसी भी प्रकार की सेवा करते समय ज़रा सा भी मन में ये विचार आया कि ये काम मैं कर रहा हूँ, अगर ये अभिमान आ गया तो आपका सब करा कराए पर पानी फिर जाएगा। आपकी उस सेवा का आपको कभी भी कोई लाभ नहीं होगा, क्योंकि जो घमंड होता है, जो अभिमान होता है, वो मनुष्य को पतन के रास्ते पर ले जाता है। और सेवा के संबंध में एक बहुत प्रसिद्ध दोहा भी है, सेवा कर नर मन लगा, सेवा से सतकाम, सेवा से श्रद्धा बढ़े, श्रद्धा से श्री राम। सेवा करने से, निस्वार्थ भाव से सेवा करने से मनुष्य का हृदय भी शीशे की तरह निर्मल हो जाता है। वह मनुष्य दीर्घायु भी होता है और सेवा करने वाला मनुष्य सभी प्रकार के सौभाग्य भी प्राप्त करता है और अनंत पुण्य का भागीदार बन जाता है। अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आप सभी से फिर से मुलाकात ज़रूर होगी एक नई साखी के साथ, नए विचारों के साथ। तब तक के लिए आप सभी खुश रहिए, सेवा सिमरन सत्संग कीजिए, सतगुरु माता जी के चरणों से जुड़े रहिए। बड़े ही प्रेम से बोलिए धन nirankar ji.